नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मध्य प्रदेश के Current Affairs में। मैं हूं नीलेश और आप सभी का 16 फरवरी के Current Affairs में स्वागत करता हूं। और Current Affairs की शुरुआत करने से पहले आपको जानकारी दे देते हैं कि यदि आप mppsc प्री 2024 की तैयारी कर रहे हैं और आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है तो exam gurooji में ऑनलाइन टेस्ट सीरीज चालू हो चुकी है। आप इसको कभी भी ज्वाइन कर सकते हैं ऑनलाइन exam gurooji के ऐप से। इसमें आपको 80 टेस्ट मिलते हैं, साथ ही में आपको टॉपिक वाइज, यूनिट वाइज और फुल लेंथ टेस्ट भी मिलते हैं। मल्टीपल टाइम अटेम्प्ट टेस्ट है, आप कभी भी दे सकते हैं, कितनी बार भी दे सकते हैं, इसकी कोई लिमिट नहीं है। ज़्यादा जानकारी के लिए ये दिए गए नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं। हमेशा की तरह शुरुआत आज के विचारों के साथ, और आज का जो विचार है वो चाणक्य का है। जब जीवन के बारे में सोचो तब यह सदैव याद रखना कि पछतावा अतीत नहीं बदल सकता, चिंता भविष्य नहीं सधार, संवार सकती या सुधार सकती, एकाग्रता से किया गया परिश्रम ही वास्तविक चमत्कार होता है। तो यहाँ पर चाणक्य भी कह रहे हैं कि यदि आप, अक्सर हम लोगों के साथ होता है कि हम अतीत को सोच करके बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, पछताते हैं और भविष्य को लेकर के चिंताग्रस्त होते हैं। इन दोनों से आपको कुछ भी नहीं मिलता। ना तो अतीत के बारे में सोचिए, ना भविष्य के बारे में सोचिए, सिर्फ वर्तमान पे अपनी एकाग्रता के साथ अपना परिश्रम करिए, यही चमत्कार आपको क्या करेगा, बहुत आगे लेकर के जाएगा। ये विचार चाणक्य के हैं, तो इसमें ज़्यादा आर्गुमेंट नहीं हो सकते। शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न की कि बेणेश्वर धाम से मुख्य रूप से कौन सी जनजाति संबंधित है। जनजातियां आपके टेंथ यूनिट में आ चुकी हैं, उससे जुड़े हुए जब भी कुछ अच्छे इवेंट होंगे या कुछ प्रोग्राम्स होंगे उसको हम अपने Current Affairs में सम्मिलित करेंगे। तो जो बेणेश्वर धाम है ये मुख्य रूप से जो संबंधित है ये भील जनजाति से संबंधित है। और मुख्य बात ये याद रखनी है कि ये राजस्थान में आता है, ठीक है। है क्या, वहाँ का एक आदिवासी बहुल जिला है डूंगरपुर। यहाँ पर पिछले वर्ष ही प्रधानमंत्री का कार्यक्रम था, काफ़ी बड़ा कार्यक्रम वहाँ पे आयोजित किया गया था। और उनके जो संत मावजी हैं, इनका एक 300 वर्ष लगभग उनके वो मनाया गया था, कार्यक्रम मनाया गया, 300 वर्ष पूरे हुए थे। तो वहाँ पर तहसील है, यहाँ पर एक मेला लगता है जिसकी वजह से आपसे कभी भी पूछ लिया जाए कि इनमें से कौन सा एक आदिवासियों का या भील का, भील आदिवासियों का हरिद्वार कहा जाता है, या बगड़ का पुष्कर कहा जाता है, या बगड़ का कुंभ कहा जाता है। ये तीन शब्द आपको याद रखने हैं। ये तीनों भील जनजाति से संबंधित हैं। निम्न में से किसी, किस आदिवासी जनजाति का ये हरिद्वार कहलाता है बेणेश्वर धाम, तो याद रखना है ये भील जनजाति का कहलाता है। बगड़ का पुष्कर किस जनजाति से संबंधित है, भील से संबंधित है। बगड़ का कुंभ किससे संबंधित है, भील जनजाति से संबंधित है। तो चार या पांच प्रकार के प्रश्न यहाँ पे बन सकते हैं और ये लगातार खबरों में रहा पिछले दो वर्षों से। तो हमें ध्यान रखना, पिछली वर्ष यहाँ पे प्रधानमंत्री का मूवमेंट था, वहाँ पे उन्होंने एक बड़े से कार्यक्रम में सम्मिलित हुए थे और इस बार यहाँ पर राष्ट्रपति सम्मिलित हुई हैं कार्यक्रम में और वहाँ का जो एक समूह है उससे उन्होंने बातचीत करी है। तो बेणेश्वर धाम मेला की बात करी जाए तो राजस्थान का एक स्थान है जो सोम, माही और जाखम नदियों का जो एक संगम है वहाँ पर आता है। हर वर्ष माघ शुक्ल पूर्णिमा को यहाँ पर एक विशाल मेला का आयोजन किया जाता है।
और इसमें केवल राजस्थान नहीं, भील जनजातियां गुजरात में पाई जाती हैं और मध्य प्रदेश में पाई जाती हैं। ये सभी लोग इनका पवित्र स्थान है, कुंभ कहला रहा है इनका, तो वहां जाते हैं और पवित्र स्थान है तो वहां पर मेला भी लगता है। इसी प्रकार से बात करी जाए ये फेमस क्यों है, तो ये जो बेड़ेश्वर धाम है ये संत मावा जी ने 300 वर्ष पूर्व यहाँ पर तपस्या की थी, तब से यहाँ पर माघ मेला में भगवान शिव को समर्पित मेला लगता है। और यहाँ पर जो ये संगम है, यहाँ पर स्नान करने के बाद शिव दर्शन किए जाते हैं। भील जनजाति मध्य प्रदेश के साथ साथ आपके महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान में भी पाई जाती है, विशेषकर राजस्थान और गुजरात में पाई जाती है। और लगभग इस क्षेत्र में कुल आदिवासी आबादी का 39% यहाँ पे रहता है। और क्योंकि राजस्थान का बेल्ट है तो आपको वहाँ से ज़्यादा याद नहीं रखना है, बेड़ेश्वर धाम ध्यान में रखना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक दो की तरफ। तो भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारा यानी जिसे आईमेक कहते हैं, आईएमईसी भी कह सकते हैं, कौन सा देश इसका भागीदार नहीं है? तो इसमें जो भागीदारी नहीं रहेगी वो तुर्की की नहीं रहेगी, क्योंकि ये काफ़ी पहले जब यूएस के प्रेसिडेंट से भी बात हुई थी तो उस समय पे ये मुद्दा छाया हुआ था और ये लगभग साइन होने वाला था, लेकिन जैसे ही इसराइल का मैटर हो गया तो उसके बाद से थोड़ा सा ये क्या हुआ, पीछे चला गया था। अभी प्रधानमंत्री की क्या हुआ था कि संयुक्त अरब अमीरात में उनका एक दौरा था, वहाँ पे विजिट थी, तो वहाँ पर उन्होंने जो वहाँ के शेख हैं मोहम्मद बिन जायद अल नहयान, इनके साथ बातचीत पे इस पे हस्ताक्षर हो गए हैं, यानी गलियारा जो है ये आगे के क्रम में बढ़ गया और बहुत बड़ा एक तरह से ये भारत के लिए सफलता भी है। तो इसका फायदा ये मिलना है कि भारत मध्य पूर्व यूरोपीय आर्थिक गलियारा जो है इससे हमारा एक तो कनेक्टिविटी होगी, तो हम सीधे सीधे उस क्षेत्र से जुड़ जाएंगे। साथ में भारत, यूएई और जो पूरा यूरोप है उन कंट्रियों के साथ हमारा व्यापार क्या हो जाएगा, सुगम हो जाएगा। आने वाला समय समय भी जो है व्यापार का ही है और जो कंट्रीज़ हैं उनके बीच में रिलेशंस अच्छे रहेंगे। तो अब क्योंकि हमारा जो इराक वाला मैटर है, वहाँ का जो चाबहार बंदरगाह है उसके का वहाँ वो हमने पहले ओपन करने की कोशिश की थी, वहाँ हमारी सफलता नहीं मिल पाई कुछ अन्य कारणों की वजह से। उसमें भी सरकार की कोशिश चल रही है कि वो भी हमें मिल जाए तो हम सीधे सीधे क्या करेंगे, रसिया में जो हम अभी पूरा घूम करके जाते हैं तो वो हमारी समस्या वहाँ पर एक ख़त्म हो जाएगी। तो काफ़ी कुछ हमारी बचत भी होगी और व्यापार व्यापार भी सुगम होगा, तो बहुत सारे अन्य चीज़ों के हम एक्सपोर्ट वहाँ पे कर सकते हैं जो कि कम समय के लिए होते हैं। ठीक है, तो मोटी मोटी बातें यही हैं, ये याद हमें रखना। आईमेक आईमेक में आपका भारत आता है, यूएई आता है। mppsc में ज़्यादातर प्रश्न पूछेगा तो आपसे यही पूछेगा, तो ये ध्यान में रखना कि भारत, यूएई, सऊदी अरब, यूईयू यानी क्या कहते हैं फ्रांस, इटली, जर्मनी, अमेरिका। ये इसमें अमेरिका को ध्यान में रखना, किसी प्रकार से इग्नोर नहीं करना, वो अमेरिका इस पे सम्मिलित है। ये यूरोप की तरफ भले ही कनेक्ट हो रहा है लेकिन यूएस का इसमें बहुत बड़ा रोल है।
बात करी जाए तो इससे हमारा इसमें केवल ये एक सिंगल क्या कहते हैं शिपमेंट कनेक्टिविटी नहीं है, इसके साथ आप इसमें रेल लिंक भी जोड़ी जाएगी, बिजली केबल भी होगी, हाइड्रोजन पाइपलाइन भी जोड़ी जाएगी, साथ में हाई स्पीड डेटा केबल भी, यानी भविष्य को लेकर के पूरा का पूरा एक कनेक्टिविटी बनाई जाएगी और आने वाले समय में एक ये बहुत महत्वपूर्ण गलियारा कहलाएगा। रेल भी चाल कनेक्टिविटी भी की जाएगी वहाँ पर, जो संयुक्त अरब अमीरात है, जॉर्डन है, इजराइल है, इन सब के माध्यम से, फिर रेल के माध्यम से जो हमारा क्या कहते हैं बंदरगाह होंगे वहाँ तक क्या किया जाएगा, लॉजिस्टिक काम करेगा, फिर बंदरगाह से हमारे शिपमेंट कार्य करेंगे। तो क्या होगा, कनेक्टिविटी अच्छी होगी, पूरा का पूरा शिपमेंट नहीं रहेगा, लेकिन सऊदी अरब तक यहाँ तक पूरा का पूरा क्या करेंगे, रेल कनेक्टिविटी के माध्यम से जो ट्रांसपोर्टेशन होगा वो होगा, रेल लाइनों को भी जोड़ा जाएगा। और इससे हमारा जो व्यापार है भारत और विशेषकर यूरोप के बीच में जो व्यापार है, गतिविधियां हैं, वो 40% तेज हो जाएंगी, क्योंकि अभी केवल शिपमेंट एक माध्यम है, यह तो पूरा का पूरा ये घूमना पड़ता है और आए दिन मैटर होते ही रहते हैं सभी जगह। आगे की तरफ बढ़ें और बात करें तो ये जो बंदरगाह है ये पूर्वी गलियारा पश्चिमी तट मुंद्रा के भारतीय बंदरगाह से शुरू होगा। आपसे कभी भी पूछा जाए तो याद रखना है, ये मुंद्रा के भारतीय बंदरगाह से शुरू होगा और फुजैरा बंदरगाह तक जाएगा। और इसके बारे में जैसे ही अन्य चीज़ें आएंगी तो उसको फिर हम और डिटेल्स पे क्या करेंगे, बातचीत करेंगे। साथ में इसका जो उत्तरी गलियारा होगा वो हाइफा से शुरू होगा और फ्रांस को मर्सिले जैसे ये जितने भी बंदरगाह इटली और ग्रीस के, उनसे क्या करेगा, कनेक्ट करेगा। प्रश्न क्रमांक तीन की तरफ बढ़े तो बात करें अपार किस मंत्रालय यानी A P double A R किस मंत्रालय से शुरू किया गया है, तो ये जो शुरू किया गया है शिक्षा मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। ये मोटे मोटी बात यह है कि जैसे एक आधार कार्ड होता है, ठीक इसी प्रकार से one nation one student ID के रूप में इसको डेवलप किया जा रहा है। भारत सरकार की जो नई शिक्षा नीति है 2020, उसके अकॉर्डिंग कि आपका पूरा का पूरा जो एक एकेडमिक हिस्ट्री हो उसकी आइडेंटिटी आपकी एक होनी चाहिए। जिस प्रकार से हमारा एक आधार कार्ड होता है तो बार बार रोल नंबर याद करने की जरूरत नहीं रहेगी, एक ही रोल नंबर आपका स्कूल से लेकर के बाकी जगह का एक यूनिक आइडेंटिटी होनी चाहिए जिससे आपकी पूरी एजुकेशन हिस्ट्री क्या हो सके, निकल सके। तो ऐसा पूरा का एक सिस्टम डेवलप किया जा रहा है, स्कूल कॉलेज सभी जगह पे एक इस तरह का एनवायरनमेंट क्रिएट क्रिएट किया जा रहा है। तो इन्हीं सब चीज़ों को लेकर के हायर एजुकेशन ने इसको क्या किया है, अभी इसका पोर्टल स्टार्ट किया है और इसको जारी किया है। लगभग 25 करोड़ लोगों को इसे जोड़ने का सरकार का टारगेट है। आगे की तरफ बढ़ेंगे, बात करेंगे प्रश्न क्रमांक चार की। निम्न से एक खाद्य प्रसंस्करण उद्यमियों के लिए स्टार्टअप कॉन्क्लेव है, वो क्या है? तो वो जो स्टार्टअप कॉन्क्लेव है वह सुफलम, सफल होना। स्टार्टअप्स के लिए क्या चाहिए, उनकी आशा यही होती है कि हम सफल हों। तो इसमें हमारे यहाँ के जो खेत केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण मंत्री हैं श्री पुष्प कुमार पारस, इन्होंने अभी Sufalam startup of forum for aspiring leaders and mentors startup conclave 2024 का उद्घाटन किया है।
और यहाँ पे स्टार्टअप्स को क्या किया गया, एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया गया है। वहाँ पे दोनों तरह के लोग होते हैं, जो स्टार्टअप वाले भी होते हैं, जो एक्सपीरियंस्ड भी होते हैं। उनको पूरा का पूरा एक तरह से क्या कहते हैं, परिस्थितिकी उसके लिए उनको इकोसिस्टम तैयार किया जाता है। उन सब चीज़ों को लेकर एक कॉन्क्लेव था और यहाँ पर मेन फोकस जो था वो खाद्य प्रसंस्करण से जुड़े हुए जो लोग थे वो आए हुए थे। खाद्य प्रसंस्करण से जुड़ा हुआ सरकार का एक कार्यक्रम है, एक सूर्योदय क्षेत्र। भारत खाद्य उद्योग निवेश के लिए एक अवसर देता है। यहाँ पर साथ ही में जो खाद्य के क्षेत्र में वृद्धि हो उसके लिए क्या क्या अनुकूल नीतियाँ होनी चाहिए, किस प्रकार से वहाँ पे क्या कहते हैं फंड हो फंडिंग होनी चाहिए, वित्तीय समावेशता होनी चाहिए, वहाँ पे किस प्रकार से प्रोत्साहन किया जाए, इन सब चीज़ों को लेकर के जो खाद्य प्रसंस्करण विभाग है वो कार्य करता है भारत सरकार का, और उसके लिए प्रोत्साहन के लिए क्या क्या योजनाएं बना सकती है, ये सारी चीज़ें की जाती है और कॉन्क्लेव में यही सब होता है। सुफलम का नाम याद रखना है। हाल ही में प्रधानमंत्री के द्वारा घोषणा बहुत पहले की जा चुकी है कि पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत कितनी बिजली मुफ्त दी जाएगी। तो ये जो बिजली मुफ्त दी जाएगी ये 300 यूनिट दी जाएगी। प्रधानमंत्री के द्वारा इसकी घोषणा की गई थी काफ़ी पहले। और पीएम सूर्य घर ये मुफ्त बिजली परियोजना योजना है। इसमें सरकार का उद्देश्य, इसके लिए अलग से सरकार ने फंड जारी किया लगभग पचहत्तर हजार करोड़ रुपए का। लाभार्थियों को कितने यूनिट बिजली दी जाएगी तो याद रखना प्रति माह 300 यूनिट बिजली दी जाएगी। जो राष्ट्रीय ऊर्जा संस्थान है उसने आकलन किया है कि हमको हमारे पास लगभग 748 गीगावाट की सोलर एनर्जी की हमारे पास क्षमता है। तो सरकार क्या कर रही है, अभी हमने कुछ दिन पहले पढ़ा था बंजर भूमियों को हम किस प्रकार से यूटिलाइज कर सकें, पिछले दिनों के करंट अफेयर में आपने पढ़ा था। उसी क्षेत्र पे सरकार ये कर रही है कि जो हमारी बंजर भूमि, यदि आप मध्य प्रदेश का जो गुड़ का सोलर प्लांट है आप कभी विजिट करेंगे तो आपको मालूम होगा कि वो पूरी तरह से बंजर एरिया, पहाड़ी क्षेत्र पूरी तरह से बंजर है, वहाँ कुछ भी नहीं होता, इवन घास भी नहीं होती उधर एक तरह से ये मान लो आप। वहाँ पर पूरे के पूरे एक तो वहाँ पे उसकी भी उपलब्धता अच्छी रहती है सूर्य की रोशनी की, तो वहाँ पे डेवलप किया गया है। तो इसी प्रकार से हमारे यहाँ बहुत सारी बंजर भूमि है, वहाँ पर ये मॉडल लगाया जाएगा। साथ ही साथ लोगों को प्रोत्साहित किया जाएगा कि आपकी छतें हैं या आपकी जो ऊपर का पोर्शन जिनका आप यूज नहीं करते हैं वहाँ पे इसको लगा ले तो आपको इलेक्ट्रिसिटी क्या करने लगी, प्रोवाइड होने लगेगी। सरकार उसके लिए क्या कर रही है, पहले से ही प्रोग्राम चला रही है। राष्ट्रीय सौर मिशन कब चालू किया गया था, तो ये जो चालू किया गया था 11 जनवरी 2010 को किया गया था। भारत सरकार और राज्य सरकारें जितनी भी होती हैं सभी मिलकर के इसको क्या करती हैं, चलाती हैं। सरकार का उद्देश्य है कि भारत जो है सौर प्रौद्योगिकी क्षेत्र में एक जितनी भी नीतियां हम एक अच्छी नीतियां बनाएं ताकि हम ऊर्जा के रूप में एक वैश्विक नेता के रूप में, एक लीडरशिप के रूप में हम क्या हो सके, खड़े हो सकें। साथ ही साथ भारत सरकार का लक्ष्य है कि हम गैर जीवाश्म ईंधन आधारित ऊर्जा संसाधनों के साथ हमारी जो क्षमता है 50% को हम प्राप्त कर लें और 2030 तक हम, सरकार का लक्ष्य है कि हमारी जो ऊर्जा है हम 50% के नवी नवीकरणीय ऊर्जा से हम क्या करेंगे, उसको प्राप्त करेंगे।
और आगे की तरफ बढ़े, बात करें मध्य प्रदेश के Current Affairs की, तो आज का प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में जो जनमन योजना पूरे भारतवर्ष में चल रही है, अभियान चल रहा है, जनजाति क्षेत्रों में कितने नवीन आंगनबाड़ी केंद्र बनाए जाएंगे, तो इसको 194 बनाएंगे। बहुत ज़्यादा आंकड़े याद नहीं रखना, एक सौ चौरानवे नवीन आंगनबाड़ी केंद्र होंगे। पीवीटीजी सरकार का पीएम जनमन के नाम से चलाया जा रहा है। इसमें जितनी भी हमारे प्रदेश की, बार बार बोल रहा हूँ, एक बार फिर बोल देता हूँ, मध्य प्रदेश एमपी और सीजी को मिला करके, सॉरी एमपी और सीजी को मिला करके टोटल सात जनजातियां सम्मिलित की गई हैं मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के। 75 में जब बात हुई थी कि कितनी पीवीटीजी जनजातियां हैं, तो उस समय पे मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ एक थे, तो इसलिए एक बनाई गई सात जनजातियां। लेकिन जब विभाजन हुआ तो तीन जनजाति और चार जनजाति, ठीक है, तो तीन जनजातियां हमारे इधर रह गई, चार उधर चली गई, तो टोटल हो गई सात। तो तीन जनजातियां वर्तमान में मध्य प्रदेश में प्रमुख है जो कि पीवीटीजी में आती हैं। तो यहाँ पर सरकार क्या कर रही है, पीएम जनमन योजना में जितनी भी इससे रिलेटेड योजनाएं चल रही हैं विशेष पिछड़ी जनजातियों से, सभी को सम्मिलित करके एक तरह से सघन अभियान चला रही है कि उस क्षेत्र में और भी जो नवीन योजनाएं सर, वर्तमान सरकार के द्वारा चलाई गई हैं उन सभी को सम्मिलित करके वहां पर हर प्रकार का जो एक बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर होता है वो किसी भी क्षेत्र का हो, एजुकेशन का भी हो सकता है, हेल्थ का भी हो सकता है, कनेक्टिविटी का भी हो सकता है, उनके रोजगार से संबंधित भी हो सकता है, और उनके क्या कहते हैं उनके अधोसंरचना विकास भी हो सकता है, उनकी बेसिक नीड से भी हो सकता है। सारे के सारे जो जो चीज़ें आप सोच सकते हो कि एक व्यक्ति के जीवन में या एक गांव के विकास में, उस एरिया के डेवलपमेंट में क्या क्या होना चाहिए, वो सभी की सभी योजनाएं जो सरकार की चल रही हैं उनको यहाँ पर क्या किया जा रहा है, लागू किया जा रहा है। अब आप एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पे ले सकते हैं कि आंगनवाड़ी पोषण अभियान पहले से ही चल रहा है, वो सभी के लिए चलता है। यहाँ पर सक्षम आंगनवाड़ी का जो 2.0 प्रोग्राम है वो पीवीटीजी के लिए केंद्र सरकार और महिला बाल विकास मंत्रालय मिलकर के चला रहे हैं। अब यहाँ पे अलग से आंगनवाड़ी क्या करी जाएंगी, डेवलप करी जाएंगी। तो यही सारी चीजें यहाँ पे हो रही हैं। मध्य प्रदेश के 20 जिले इसके अंतर्गत आते हैं, पीवीटीजी जिलों के अंतर्गत, इसको भी ध्यान में रखना है। यहाँ पर आंगनबाड़ी केंद्र खोले जाएंगे। सारे जिलों के नाम आप एक बार जरूर पढ़ लें, आपके दिमाग में एक बार में बैठ जाएंगे। 20 जिले, मोटे मोटे आंकड़े याद रखना है, कितनी जनजातियां वो याद रखनी है, कौन कौन सी है वो याद रखनी है। आगे की तरफ बढ़ेंगे, बात करेंगे प्रश्न क्रमांक सात की, निम्न में से कौन मध्य प्रदेश महिला वित्त विकास निगम के अध्यक्ष हैं? तो इस बार के जो जितने भी इन्होंने बनाए हैं, निगम बनाए हैं, निर्मला भूरिया हैं, सभी के सभी लगभग मंत्री हैं जिनको निगम का अध्यक्ष बना दिया गया है, उनको जिम्मेदारी दी गई है। तो मध्य प्रदेश महिला वित्त विकास निगम की स्थापना 1988 में हुई थी। राज्य शासन द्वारा महिलाओं के विकास के लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए जो भी कार्य किए जाते हैं, उद्देश्य होते हैं, उसको आगे डेवलप करने में, उसको अप्लाई करने में इसका बहुत बड़ा इस विभाग का बहुत बड़ा योगदान रहता है। महिलाओं के कल्याण के लिए योजनाओं का संचालन, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पे एक अपनी अलग पहचान स्थापित करना इनका उद्देश्य है। निगम के इस, इस निगम को अच्छे कार्य के लिए यूएन अवार्ड भी मिल चुका है। सीताराम राव लाइव हुड अवार्ड भी दिया जा चुका है, स्कॉच अवार्ड भी से सम्मानित किया जा चुका है। बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक आठ की तरफ। प्रदेश में तालाबों और जो अन्य जल स्रोत होते हैं उनके उन्नयन के लिए कौन सा अभियान चलाया जाएगा? तो ये जो चलाया जाएगा जलहट अभियान चलाया जाएगा। कितने मंत्रालय होंगे? तो यहाँ पे आपकी एक चीज क्लियर हो जाएगी, क्योंकि जलहट अभियान है तो तीन मंत्रालय होंगे, जल संसाधन विभाग होगा। कहाँ चलाया जाएगा? ये ग्रामीण जो भी हमारी पंचायतें होती, पंचायत स्तर पर चला जाएगा, तो स्वाभाविक रूप से पंचायत मंत्रालय का भी इसमें क्या होगा, योगदान रहेगा। लेकिन अब इसके लिए क्या चाहिए, इनको राजस्व चाहिए। तो राजस्व के लिए जब चाहिए तो फिर राजस्व मंत्रालय की भी इसमें क्या होगी, सहभागिता होगी। तो ये तीन मंत्रालय मिल करके इस अभियान को चलाएंगे। होना यह है कि 10 हेक्टेयर क्षेत्रफल से छोटे तालाबों में जल किस प्रकार से रोका जाए, जो गाद वगैरह होती है उसको साफ किया जाए, जो वहाँ पे अतिक्रमण है उसको हटवाया जाए, ताकि वाटर लेवल जो डाउन हो रहा है उसको हम क्या कर सके, पूरा कर सके। अभी हाल फिलहाल 250 तालाबों का लक्ष्य रखा है सरकार ने, 30 जून तक इसे पूरा करना है। वर्तमान में पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री कौन है? तो श्री प्रहलाद पटेल हैं। जल संसाधन मंत्री लगातार वही है दूसरी सरकार में, तुलसीराम सिलावट है। राजस्व मंत्री श्री करण सिंह वर्मा है। बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक 9 की तरफ। हाल ही में कहां पर राज्य शासन ने तात्या टोपे विश्वविद्यालय के स्थापना की मंजूरी दी है? तो ये जो मंजूरी दी गई है गुना में दी गई है, उनको फांसी दी गई थी आपके पूरे में, लेकिन उनको जो विश्वविद्यालय खोला जा रहा है वो गुना में खोला जा रहा है। तात्या टोपे अठारह सौ सत्तावन के जो हमारा विद्रोह था उसके प्रमुख लीडर रहे हैं, नेता रहे हैं। 1813 में ब्रिटिश शासन के इनका जो जन्म हुआ था नासिक जिले में हुआ था। मूल नाम इनका रामचंद्र पांडुरंग था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोही नेता रहे हैं, रानी लक्ष्मीबाई के बहुत बड़े सहयोगी रहे हैं, गोरिल्ला लड़ाई के लिए फेमस रहे हैं। और इनको क्या है, गोरिल्ला युद्ध के लिए विशेष जाना जाता है। इनको गिरफ्तार करके शिवपुरी के पास इनको फांसी पे चढ़ा दिया गया था 18 अप्रैल अठारह सौ उनसठ को। बात करी जाए तो जो इसको ये विश्वविद्यालय खोला जा रहा है, ये कहाँ खोला जा रहा है, गुना में खोला जा रहा है। तो शिवपुरी के लेकर के बिल्कुल भी कंफ्यूजन में नहीं रखना है, क्योंकि दिमाग हमारा शिवपुरी में ही जाएगा, जाना हमें कहाँ है, गुना में। लेकिन इसके साथ साथ एक विश्वविद्यालय और चालू किया जा रहा है राज्य शासन के द्वारा, रानी अवंतीबाई लोधी विश्वविद्यालय। इसकी स्थापना कहाँ की जा रही है? तो इसकी जो स्थापना की जा रही है वो सागर में की जा रही है। अब कंफ्यूजन ये नहीं रखना है कि सागर में तो पहले से एक विश्वविद्यालय है, डॉक्टर हरि सिंह गौर, वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, इसको भी ध्यान में रखना है। ये जो विश्वविद्यालय को टोटल 3 विश्वविद्यालयों की अभी सरकार ने क्या करी है, अनुशंसा करी है, उसको ओपन करने जा रही है, सैद्धांतिक मंजूरी दे दी गई है। एक विश्वविद्यालय आपका तात्या टोपे हो गया, दूसरा विश्वविद्यालय आपका कौन सा हो गया, रानी अवंतीबाई लोधी हो गया। तीसरा विश्वविद्यालय आपका पहले करंट अफेयर में आ चुका है, जिसका इनोग्रेशन या उसकी नींव प्रधानमंत्री के द्वारा रखी, रखी गई है, और वो विश्व वो विश्वविद्यालय आपका टांट्या मामा के नाम से है। ठीक है, तो 3 विश्वविद्यालय आपके हो गए, टांट्या मामा भील के नाम से है और खरगोन में है, उसमें कितने जिले आएंगे, 5 जिलों का उसमें दिए गया है। अभी ये जो विश्वविद्यालय शुरू किए गए हैं, जो पहले के कॉलेज थे उनको यूनिवर्सिटी के रूप में अभी एक तरह से बेसिक रूप पे चालू कर दिया गया। 2024-25 का सत्र यहाँ से चालू होगा। सरकार जमीन वगैरह सब देगी, वो उनका काम है, अपन को उसमें नहीं जाना है। बात करी जाए रानी अवंतीबाई लोधी की, तो ये प्रथम महिला शहीद वीरांगना है। स्वतंत्रता संग्राम में बहुत बड़ा योगदान रहा है और इनका जो जन्म हुआ था 16 अगस्त 1831 में मनकेहड़ी आता है सिवनी में, वहां पर इनका जन्म हुआ था और रामगढ़ रियासत की रानी रही हैं। और इनका जो विवाह हुआ था रामगढ़ रियासत के जो लक्ष्मण सिंह हैं उनके पुत्र विक्रमादित्य सिंह के साथ हुआ था। बाकी की डिटेल हम फिर एक करंट अफेयर में इनके बारे में देखेंगे। वर्तमान में शिक्षा मंत्री पूछा जाए हायर एजुकेशन कौन है, तो इंदर सिंह परमार है। पहले एजुके-, स्कूल एजुकेशन मिनिस्टर भी रह चुके हैं। हमने आपसे पिछले दिनों एक प्रश्न पूछा था, मध्य प्रदेश के किस शहर को तीर्थराज के नाम से जाना जाता है। आप सभी के उत्तरों की संख्या बहुत ज्यादा थी, अच्छी बात है ये, आप सभी ने बढ़ चढ़ के आंसर दिया है, चाहे शांत सुमन हो, शिप्रा उमराव हो, आदिति पटेल है, बीच बीच में गोल हो जाती हैं। इसके अलावा राजकुमारी सिंह हैं और सितोले हैं। आप सभी के आंसर हमें प्राप्त हुए, बिल्कुल सही आंसर तो सभी का अमरकंटक है। धार्मिक स्थान है, मां नर्मदा यहाँ से निकलती हैं, नर्मदा जोहिला नदी का उद्गम स्थान है। एक चीज भूल गए, सोन नदी का भी ये उद्गम स्थल है। विंध्य सतपुड़ा का मिलन बिंदु है। अमरकंटक को जो राजकुमारी सिंह ने बताया महारुद्र मेरु कहा गया, बहुत अच्छी बात इन्होंने बताई है, आने वाले टाइम में पेपर में आ जाए तो परेशान नहीं होना है। ज्वालेश्वर महादेव भी कहा गया है भगवान शिव को। यहाँ पांडवों का यहाँ से संबंध रहा है, गुफा भी है इनकी वहाँ पे। त्रिपुरी के जो कलचुरी नरेश रहे हैं दस सौ इकतालीस दस सौ तिहत्तर, उन्होंने उनके द्वारा बनवाया गया था, जो मूर्तियां थी यहाँ पे। और विंध्य और सतपुड़ा जो पहाड़ी है वो यहाँ पे आकर के मिलती है। अनूपपुर जिले में अमरकंटक आता है। और नर्मदा सोन जोहिला तीन नदियों का ये, ये एक तरह से उद्गम स्थल है। और 2004 में पवित्र नगर घोषित किया गया था, आदित्य ने इसके बारे में बताया। इसके अलावा नई चीज नर्मदा कुंड, दुग्धारा, कपिलधारा, माई की बगिया, कबीर चबूतरा और कलचुरी मंदिर यहाँ के फेमस हैं। इसके अलावा लगभग अमरकंटक से जुड़ी बहुत सारी हमको जानकारी मिल गई है। कभी आपसे पूछ लिया जाए कि एक जड़ी बूटी होती है गुल बकावली, वो कहाँ पाई जाती है, वो यहीं पर पाई जाती है, ये भी ध्यान रखना है। जनजातीय विश्वविद्यालय अमरकंटक में ही है। जब आप नर्मदा जी के दर्शन करने जाएंगे तो वहीं पे आपको जनजातीय विश्वविद्यालय भी मिल जाएगा। आगे की तरफ बढ़े और आज का प्रश्न आप सभी के लिए जिसका आंसर देना कंपलसरी है, क्योंकि आपके पीएससी के प्री सिलेबस में बौद्धिक संपदा नाम का टॉपिक जुड़ चुका है और उसी से जुड़ा हुआ प्रश्न है कि झाबुआ का जो कड़कनाथ मुर्गा है इसको जीआई टैग किस वर्ष दिया गया था? 2018 में दिया गया, 19 में दिया गया, 20 में दिया गया या 17 में दिया गया? राइट आंसर नीचे बताना है आपको। जीआई टैग कब दिया गया, एक बात। दूसरी बात ये, इस मुर्गे की विशेषताएं बतानी है आपको, कहाँ पाया जाता है। पूरे मध्य प्रदेश को तो नहीं दिया गया, किसी एक विशेष जगह पाए जाने वाले मुर्गे को दिया गया है। तो मुर्गे की विशेषताएं बतानी है आपको, कहाँ पाया जाता है ये बताना। जीआई टैग कोई भी खाद्य पदार्थ हो या कृषि उत्पाद हो या बुटीक हो, हस्तशिल्प हथकरघा वाले प्रोडक्ट हो, उनकी अपनी एक विशेषता के कारण दिया जाता है और वही विशेषताएं होती हैं जो उनको यूनिक करती हैं, जिसकी वजह से उनको जीआई टैग दिया जाता है।
तो किस वजह से दिया गया है, ये सारी चीजें आपको कमेंट करके बतानी है। आंसर जिनका राइट होगा exam gurooji उनको अपना हार्ट देगा। और आप सभी लोग आंसर करते हैं, पढ़ा करें एक दूसरे के आंसर तो लाइक जरूर कर दिया करें और इसी प्रकार से आंसर जरूर दिया करें। करंट अफेयर पिछले दिनों कम थे, मुश्किल से एक करंट अफेयर था एमपी का, दो थे नेशनल के, इसलिए नहीं डाला गया था। लेकिन पिछला जो आपका छूटा है वो भी साथ साथ कवर कर दिया है, इसको लेकर के संशय नहीं रखना। ये चौदह और पंद्रह दोनों दिन के करंट अफेयर इसमें सम्मिलित रहे। करंट अफेयर की पीडीएफ में डिटेल्स ज़्यादा रहती हैं, जिन्होंने पीडीएफ डाउनलोड की होगी उनको ये जानकारी होगी। यहाँ पर हम मोटी मोटी बातें देखते हैं, लेकिन उसके जो भी अन्य बिंदु होते हैं जो उससे जुड़े हुए वो हम पीडीएफ में प्रॉपर डलवाते हैं। तो आप एक बार पीडीएफ Telegram चैनल में दोपहर को बारह बजे के बाद डल जाती है, आप जरूर देख लें, वहां से डाउनलोड करें और अपने नोट्स में जरूर अपडेट कर लिया करें। फिर हमारी मुलाकात होती है, पढ़ाई जोरों से चालू करके रखें। जय हिंद, जय भारत। करंट अफेयर पसंद आता है तो शेयर करना नहीं भूलना है।